जैन अपने भावों के द्वारा पर से संबंधित होकर पराधीन बनता है और कर्मों का आश्रय करके बंद करके लेता है और अपने इस संसार की परंपरा को स्थायी बनाता रहता है। भावों के द्वारा ही, पुरुषार्थ के द्वारा परक्याने कर्मों से संबंध से मुक्त और स्वतंत्र भी हो सकता है और संवर पूर्वक निर्जरा करके अपनी आत्मा को परमात्मा बना सकता है। भावना जैन धर्म में एक शब्द बहुत प्रचलित है और उसका प्रायः आत्मा के साथ ही संबंध लिया जाता है। भावना की इतनी शक्ति है कि प्रत्येक व्यक्ति भावों के द्वारा भव का नाश कर सकता है। कई प्रकार की भावना होती है। आज समय कम है, कल समय पर कल से विषय ज़्यादा देंगे। आज दर्शन विशुद्धि भावना है। दर्शन और विशुद्धि, दृष्टि निर्मल बनना ही दर्शन विशुद्धि है। जब व्यक्ति ये भावना भाता है और तीर्थंकर प्रकृति का बंद करके लेता है, कारण और कार्य, कारण भावना है और तीर्थंकर प्रकृति का बंध ये कार्य है। और ऐसे निर्मल भावना को पच्चीस मलों से रहित जब सम्यक दर्शन को प्राप्त करने वाला व्यक्ति चतुर्थ गुणस्थान से लेकर सातवें गुणस्थान के छठवें भाग तक तीर्थंकर प्रकृति का बंद कर सकता है, अविरत से लेकर अपूर्वकरण तक। और इसी पहली भावना आज की यही हमें बताती है कि हमें वह प्रसंग याद आता है कि नंदराज चक्रवर्ती जब महावीर भगवान के पहले बहुत था, उन्होंने प्रत्येक जीवों की कल्याण की भावना भाई थी और ये भाकर तीर्थंकर प्रकृति का बंद करके उन्होंने प्राणियों की कल्याण की भावना भाना दर्शन विशुद्ध कम बनता है कि तत्व का चिंतन करने वाला व्यक्ति ही दर्शन विशुद्धि की भावना भा सकता है और इस भावना भाने वाला व्यक्ति प्राणियों की कल्याण की भावना भाता है और तीर्थंकर का बंद करके तीसरे भव में नियम से तीर्थंकर बन के मोक्ष को प्राप्त करते हैं। तो वह चक्रवर्ती ने बंद किया था और उन्होंने वे तीर्थंकर बने थे। तीर्थ और कर, जो धर्म का तीर्थ का प्रवर्तन करते हैं उनको तीर्थंकर कहते हैं और ऐसे तीर्थंकर पद को भाने वाला व्यक्ति भावना यही बात है, जैसे किसान कहता है वृष्टि समय पर हुआ करे, जिस तरह किसान भावना भाता है, लेकिन वो भावना भाने से सब खेतों में जब बारिश हो जाती है, लेकिन किसान अपना ही खेत की फसल को काट सकता है। उसी तरह सबके कल्याण की भावना भाने वाला व्यक्ति अपना कल्याण कर ही लेता है। क्योंकि समय आज ज़्यादा हुआ है, कल समय पर आप आएंगे, क्योंकि विषय ज़्यादा है, लेकिन समय आपका, हमारा, आपका नहीं, हमारा समय हुआ है, इसलिए कल समय पर आप आएंगे। बहुत अच्छा विषय है, आज का विषय मैं कल भी दूंगा। इतना ही याद रखना कि जीवन में ये भावना, अभी तक जो भावना नहीं भाई, वही भावना भी भाना है आज से। और ऐसी भावना भाना है जिस भावना भाना से, क्योंकि आचार्य कहते हैं जो भावना अभी नहीं भाई उसको भाएंगे तो आगे का आपका भाव सुधर जाएगा। तो इसी इतना ही विषय देकर, क्योंकि आज प्रतिमा आदि रखने में ध्वजारोहण में आज का ध्वजारोहण यही हुआ कि धर्म का ध्वजा एक प्रतीक है और ध्वजारोहण मंगलमय वातावरण आज से बना है और यहाँ से अभी प्रारंभ हुआ है, आनंद और आएगा। और मैं बताना चाहता हूँ कि एक एक अर्घ के पीछे हमारी असंख्यात गुनी निर्जरा शुरू हो जाएगी। इसलिए कल से जितने अभिषेक भी करते वो भी सब पूजन में समय पर बैठेंगे। सवा आठ साढ़े आठ बजे तक सब कार्यक्रम अपना उसके पहले भी हो सकता है, तो कल से करेंगे। इतना ही कह के ऐसी भावना भाकर हमें महान पुरुषों ने जिस भावना को भाई थी उसी भावना को भाग के अपना कल्याण करके लेना है। अहिंसा परम धर्म की।